एस्ट्रो लवर्स जोतिश सूत्र को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन दबाईए हमारे लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए आज हम जानेंगे श्रावन मास में जन्म लेने वाले जातक के बारे में इस मंद्र में इस प्रकार कहा गया है सुखे दुखे तथा हानव लाबे च समचित्तक थूल देह सुरूपस्च श्रावने जाय तेनर इसका अर्थ होता है जिस जातक का जन्म श्रावन महिने में होता है वह जातक सुख, दुख, लाब और हानी किसी भी परिस्थिति में समचित्तक माने एक समान मनस्थिति वाला रहता है ऐसे स्थिति को बागवत में स्थित प्रग्न कहा गया है, ऐसे जातक सुख के समय में ज्यादा हर्ष में नहीं रहते हैं और दुख के समय में ज्यादा गलानी का अनुबव भी नहीं करते हैं सावन मास में जन्म लेने वाला जातक थूल देह वाला होता है यानि कि वह पतला नहीं होता है दुबला पतला नहीं होता है और ऐसा जातक स्वरूपवान भी होता है दिश टीवी और डीटुएच पे सब्सक्राइब करें जोतिश दुनिया